फिट रहना बहुत ज़ादा जरूरी हो चुका है तो आज सुलाफे नकवी हमें बताएंगी लेजी वॉर्क आउट के हवाले से मेरे लिए भी यह निया है आप लोगों के लिए लिए विर निया होगा कि लेजी वॉर्क आउट के स quién कर सकते हैं लेकिन लो इंपक्त हो या थोड़ा सा रिलाक्स रहकर हो या मैं जहां भी बैठा हूं या जहां भी बैठी हूं वहां बैठ कर कुछ बता दो जो के आसान हो मैं ऐसे घर के सिर्फ अपने बाजू हिला हूं और वेट रिड्यूस हो जाए तो ऐसा ही कुछ हम वरक आउट आज को बताने वाले उन तमाम लोगों के लिए जो थोड़ा सा कभी कभी लेजी फील करते हैं और उनका दिल होता है कि बस आज थोड़ा सा रिलाक्स होना है लेकिन वरक आउट को skip नहीं करना यह अच्छी बात है तो इसलिए आपके लिए जेंटल वरक आउट में लेकर आई लेकिन उसमें सबसे पहले अपने आपको आपने कहना है एक affirmation देनी है वो यह क्या होगी I am relaxed क्योंके lazy होना या कई दफा आप active नहीं होते that's fine it's okay not to be okay मैं इसलिए बार बार कह रही हूं हम normal हैं हम इंसान है और it's what humans do so that's fine आपने क्या करना है सबसे पहले जब अपने आपको कहा कि I am relaxed आपने arm circles पर आजना असान आप बैठे भी हो सकते हैं इसमें और आप खड़े ओकर भी इस चीज को perform कर सकते हैं यानि के ऐसे 30 seconds तक आप ने इस तरह इस चीज को दोहराया arm circles और उसके बाद reverse यानि के जो opposite side पर आपने इसको switch करने के बाद आप 30 seconds तक इसको दोहरा चाहते हैं तो जैसे ही आप एक circle अपना complete करें तो one count करें एक count करने के बाद आपने 10-12 repetition आप इसकी कर सकते हैं 2-3 sets के अंदर यह होंगे आपके arm circles और बहुत सारे लोग इस चीज की शिकायत भी करते हैं कि arms का fat है वो इतना stubborn है कि वो कम नहीं हो रहा हमारे बाजू tone नहीं हो raises उसमें आपने क्या किरना है अपने toes पर आप थोड़ा सा खुद को raise किया and relax inhale and exhale इसमें क्या होता है इस exercise एक तो आप में balance भी आता है क्योंकि अकसर बहुत सारे लोग इस posture में balance नहीं कर पाते यह दिखने में आसान लग रहा है तो अगर आप शुरू-शुरू में इसको try क करना चाहते हैं तो आप अपना किसी भी चीज से support ले सकते हैं यह आपके लिए असान हो जाएगा लेकिन कोशिश करें कि आप अपनी toes को थोड़ा सा उठाए and then relax थोड़ा सा उसमें pause जरूरी है ताकि जो fat है जो अक्सर हमारा होता है काल्स पर fat रह जाता है तो वह थोड़ circle यानि कि legs की वह movement होगी जिस तरह आप या तो पानी में है यानि कि swim करें बट single leg से कैसे हो सकता है वह इस तरह हो सकता है आपने comfortable position में आ पाए जो यह आपकी नीचे वाली लेगोगी आपने उसको यहां पर आपने उसको lock कर लिया या आपने इसको bend कर लिया और उसके बाद बिल्कुल swimming के एक style में इसलिए इसको mermaid circles बोलते हैं इस तरह से आप move करते रहे 30 seconds तक या 1 minute तक आप इस चीज को दोहरा सकते हैं और जैसे ही आप इस exercise को कर लें आपने raise करने पर आ जाना है यानि leg raises पर ज्योंकि standard हमारे leg raises होते हैं यह चीज अब थोड़ा समझ चाहेंगे थोड़ा बहुत तो intensity की तरफ जाएं तो कोई बात नहीं lazy days हैं मगर फिर भी हम इसमें आएंगे boat पर boat में क्या करेंगे यहां रहे लेकिन अपनी बाजों को इसमें involve रखेंगे इस position में जब हम आते हैं तो हमारा core engage होता है और यह वैसे भी boat pose जो है उन तमाम लोगों के लिए बहुत अच्छा है जो belly fat की शिकायत करते हैं आप यहां आए और आपने इसको move करना शुरू किया 123 अब इसको count करते रहें अगर तो count करने के साथ अब 30 सेकंड तक इसको कर सकते हैं या 10 से 12 repetition और 2 से 3 sets के अंदर आप इसको दोहरा सकते हैं अब हम plank करेंगे plank थोड़ा सा जुरूरी है I know कि हमें लगे का कि यह काम आसान है लेकिन हमें यह करना होगा प्लैंक में गए अल्बो पर आगए यहां अपने कोर को squeeze करके रखना है बैक में किसी किसम का हंच नहीं होना चाहिए बेंड नहीं होना चाहिए प्लैंक में रहने के बाद 30 से 1 मिनट तक जैसे आप इसके अंदर रहे आपको लग रहा है कि बहुत हो गया है दो से तीन दफा आप इसको दोहराना होगा आपको इसको और उसमें आप जाएंगे आप ब्रिज पोज में ब्रिज पोज आपको बहुत हेल्प कर सकता है जब आप चारें लेजी डेज हैं तो कोई ऐसी एक्सराइज हो जो फॉरण से मेरी बॉड़ी को टोन करना शुरू कर दे और वेट भी रिडियूस हो अगर आप इसको प्रॉपर वे में करते हैं तो ब्रिज पोज ऐसे होता है कि आप फ्लोर पर इस तरह से आया अपने अपनी ल इनहेल एनखेल कुछ देर का पॉज आप उपर जाकर देंगे and exhale यह bridge pose हम gentle workout में क्यों शामिल कर रहे हैं यह सवाल है इसलिए कि जब आप bridge pose करते हैं या कोई भी ऐसी exercise करते हैं जिसमें आपकी lower body या legs involved होती हैं तो यह आपकी body का biggest muscle होता है इससे आपका weight reduced भी होता है और आपकी full body इसमें involved होती है तो यह चीज़ आपको इसलिए उसमें help करेगी जब भी हम gentle workout की बात कर रहे होते हैं तो सबसे आसान क्या होता है वो थी side stretch वैठे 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 वो होगी यह inhale and exhale inhale and exhale दूसरा एक चीज़ बैठे बैठे क्या कर सकते हैं आमने arm circles किये थे आप मैं मजाग से अपने जिते भी clients उनको मजाग से कहती हूं शीशा साफ करना इसको यानि कि आपने हाथों को बैट स्टाइल मिले गए और यहां पर आपने इसको move किया या अगर यह exercise आपको थोड़ी सी tough लग रही है या आप इसको interesting बनाना चाहते हैं तो आप इसको see circle में करेंगे यह see circle में चले गए और 30 सेकंड तक आपने सीश को दोराया और रिलाक्स अपनी breathing को उस पर गौर करते रहे क्योंकि breathing का pattern आपके लिए बहुत जादा ज़रूरी है आपको relax रखने के लिए याद रहे कि कभी-कभी इनसा होता है कि दिल कर रहा होता है चलो workout skip ना करूं लेकिन relax रहना चाहता हूं तो उस दिन आप यह workout कर सकते हैं और आपको help भी करेगा लेकिन आपको consistent रहना होगा यह इसल में एक ही point होता है आपका किस तरह आपको weight reduce हो सकता है यह life में कुछ भी आसल करना चाहते है आपको consistent उसमें रहना चाहिए I hope कि आपको यह lazy workout यह gentle workout बहुत पसंद आया होगा और आपकी help भी करेगा इस हवाले से आप हमें अपने feedback से आगाव भी कर सकते हैं और मेरी तरफ से fitness की इस journey में आप सब को best of luck guys